असलाम आलेकूम मैं यूटूब फैमिली कैसे हो आप सब आई हूब आप सब ठीक होगे खुश होगे मज़े में होगे तो अभी इदर में केक की तयारी कर रही हूँ यह मेरे ओर्डर का केक है तो मेरे पास दो ओर्डर आये थे और दुसरे भी मैं केक बना रही थे अगर आप को फूल वीडियो देखने हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना तो मैं इसकी फूल वीडियो एड करूंगी इंशालला मेरे वीडियो बनाके रखी हूं अगर आप कमेंट कर होगे जादा से दादा कमेंट आएगे तो मैं यह केक की पूरी में धर कैसे बनाते क्या कुछ वो सारा कुछ मैं आपके साथ जरूर सेर करूंगी और इदर मैं उसके आइसिंग करके अभी इसको डिजाइनिंग करने के लिए इदर के उपर मैं सारे डिजाइनिंग के लिए इदर कलर वाला क्रीम करके मैं इदर लगा रही थी तो यह फ्रोजन थीम में था एक और दुसरा भी था और यह एक बार्बी केक था यह सारे मेरे ओर्डर के थे और उसी दिन फिर मेरे को भी कहीं बाद जाने का था जैसे कि अभी बच्चे लोग की छुटी हुवी है तो थोड़ा मम्मी के वाँ मेरे को दो-तिन दिन के लिए जाने का था तो बस मैं बोली फटा-फटी ओर्डर कंप्लीट करते और फिर वाँ निकलते तो बस मेरे ओर्डर का जो भी काम था वो सारा कंप्लीट करके सारा कुछ दे के अभी हम लोग इदर निकल गए है मम्मी के वाँ जाने के लिए तो आया नमान तो पहले ही चले गए थे अब मैं और मुस्कान बाकी थी तो हम जुमा नमाज पढ़के फिर मम्मी के वाँ के ल लोग बोल रहे थे कि दर आजा करके पर तभी तो मैं नहीं गई क्योंकि तभी बच्चे लोग के एक्जाम अगेरा सारा कुछ चालू था तो तभी मैं नहीं गई और महां पे भी कुछ मेरे अबबाने कुछ छोटा मोटा सेलिब्रेशन रखे जैसे उनके सारे नवासों का और नवासी लोग का बड़े था तो उन्होंने छोटा मोजा सेलिब्रेशन रखे थे तो बस उसके लिए हम लोग भी तैयारी करके यहां से निकले थे तो मैंने भी बच्चे लोग के लिए जैसे मेरी भेन आई है वासे गाउं से तो उसके बच्चे मेरे बच्चे मेरी भा अगेरा बना के लिए थी और इदर हम लोग पहुंच गए अभी मम्मी के वाँ तो इदर भार मम्मी खड़े थे पानी भर रहे थे वो भी लोग को दूफेर में पानी आता है ये टाइम पर बस उन लोग पानी भर रहे थे इदर देखो मेरी बेहन के दोनों बच्चे मेरी भा मां पर पहुंचे और काफी बच्चे लोग भी काफी खूस हो गए सब लोग एक साथ मिले काफी टाइम के बाद मम्मी पपा भी काफी खूस हो गए सब लोग मिले उनको भी अच्छा लगता है उनके घर पे नवासे लोग आते नातिन लोग आते सारे तो और इदर में नान बत्बचे लोग इतने एकसाइटिद थें उसको खाने के लिए देखने के लिए कोई बोर्द मेरी फुपी ने बनाए कोई बोर भात मेरी मासी ने बनाये तो अब अब तलों बच्छे को कट्टिंग करके दे दी теперь देवन लोग खारें और माशालला सब को यह पीजा बहुत पसंद आया सब बच्चे लोग तो माशालला बहुत अच्छे से खाए उन लोग खूस हो गए खाने के लिए कि मासी अपने पीजा बहुत अच्छा बनाया है करके और अभी बच्चे लोग की छुट्टी है तो ऐसे तो हम लोग कहीं जाने वाले नहीं है क्योंकि अभी मेरी तब्वेद भी इतनी स्टेबल नहीं हुई कि मैं उन लोग को कहां पर लेके जाओ बच्चे लोग को घर पर हम एंजॉई करा देते हैं और जैसे कि मेरी सिस्टर भी आई है तो हम लोग सब मिलके यहां पर रहेगे एक दो दिन के लिए रहेगे या उससे जादा भी रह सकते जैसे बच्चे लोग की छुटी है उस पर डिपेंड करता है खापी के सारा कुछ हो गया फिए सामका टाइम था चाई के साथ सब बच्चे लोग ने फर्मा इसकी मामी को तो क्या जब पानी पूरी बना होते इधर मामी वही पानी पूरी बना के सबको वही खिला रही थी वह बारबी केको के कर अधा तो इदर दो केक आये थे क्योंकि सब भी बच्चे लोग का बड़े अक्टोबर में आता है सब का अलग-अलग आगे पिछे डेट है तो उसके नाना ने बोले के सब का एक साथ ही बड़े हम करेगे तो बस इदर सारे जितने भी ये बच्चे लोग स्क्रीन पर दिख रहे अभी सब काई बड़े था तो लोग सब इदर बड़े छोटे सब काई बड़े हमारे घर में ऑक्टोबर में ही जादा करके आता है और इदर एक साइट पे मेरे भाई का वीडियो कॉल भी चालू था और सब इदर बच्चे लोग को काफी मज़ा आई थी उस दिन तो सब बच्च लोग के लिए और काफी दिन से मैं भी कोई वीडियो नहीं डाल रही हूं तो अभी मेरी टब्बे इतनी स्टेवल नहीं हुई है और इदर असा के कभी कुछ काम में कभी कुछ काम में तो उसकी वज़ा से मैं वीडियो नहीं डाल पा रही हूं अभी और बच्चे लोग भ बहुत जल मैं regular होंगी हर बार बोलती हूं regular होंगी पर कुछ न कुछ इसू की वज़ा से मैं regular वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ तो आई होब आपको मेरी वीडियो पसंद आए पसंद आए तो उसे like, share, subscribe जरूर कीजे और मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सेर कीजे, subscribe कीजे और अच्छे-च्छे कमेंट कीजे और आपको अगर यह केक की रेसिपी देखनी है तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताएए फिर मिलेगे नहीं वीडियो के से